Voice is clear, okay. चलिए तो सर जो बच्चे न्यू हैं उनको भी समझ में आने वाला है ये टॉपिक। ये टॉपिक ना कहीं से कहीं तक किसी भी चैप्टर से लेना देना नहीं है और एक क्लास इस टॉपिक का हमने हम कर चुके हैं जिसको मैं एक बार फटाफट क्विकली रिवाइज करके मैं करवा देता हूं आपको। हमने क्या देखा था, A S nineteen. A S nineteen किसके ऊपर डिपेंड था? lease के ऊपर। lease क्या होता है सर? जब कभी भी हम बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो हमें कुछ एसेट्स की जरूरत पड़ती है, तो उस एसेट्स को हम जब किराए पे ले लेते हैं तो जो वो रेंट दिया जाता है उसे lease बोला जाता है। और वो एसेट्स एक तरीके से मैं बहुत लंबे समय के लिए ले लेता हूं और उसे lease रेंट बोला जाता है। तो मैंने एक एग्जांपल में बताया था कि बिजनेस स्टार्ट किया, एक्स वाई जेड लिमिटेड है, पी क्यू आर लिमिटेड, इसने नई मशीनरी खरीद के और इसको दे दिया, तो इसका मतलब इसने जो दिया वो एसेट्स लिया है वो किस पे लिया हुआ है? lease पे। इसके बाद lease के अंदर दो तरीके के lease देखे थे हमने, एक ऑपरेटिंग lease और एक फाइनेंसिंग lease. फाइनेंसिंग lease का क्या मतलब होता है कि एसेट्स का मेजर पार्ट, मेजर हिस्सा आप इस्तेमाल कर लेते हो। अगर 10 साल एसेट्स की लाइफ है तो आपने 8 साल यूज कर लिया। दूसरा, एसेट्स को बैलेंस शीट में हम दिखाएंगे, यानी जिसने किराए पे एसेट्स लिया है वो बैलेंस शीट में दिखाएगा। इसका डेप्रीशिएशन भी कौन क्लेम करेगा? डेप्रीशिएशन भी क्लेम कौन करेगा? आपका लेसी करेगा। तो यहां पे दो वर्ड आ जाते हैं, लेसर और लेसी। जो किराए पे सामान ले रहा है वो लेसी है और जो किराए पे सामान दे रहा है वो कौन है? लेसर है। ऑपरेटिंग lease का क्या है? रेंट एक्सपेंस मानेगा, बुक्स ऑफ अकाउंट में रिकॉर्ड नहीं करेगा। सर अब सबसे मेजर पॉइंट है, अभी हम सिर्फ फाइनेंस lease की बात करने वाले हैं, लास्ट में हम ऑपरेटिंग lease की बात करेंगे। ऐसे क्या-क्या इंडिकेटर है जिससे हमें पता चल जाए कि ये आपने जो lease लिया है, यानी जो सामान किराए पे लिया है, जैसे मान लेते हैं ये मोबाइल फोन, ऐसे क्या रीजंस हैं कि ये मोबाइल फोन जब मैं लूं तो पता लग जाए कि सर ये तो फाइनेंस lease है। तो पहला रीजन इसका ये था कि आपको प्रॉमिस होगा जो सामान हम lease पे लेंगे वापस खरीदने का मौका भी मुझे मिलेगा। कहता है lease transfer ownership lease end of the term. दूसरा, हम इसका मेजर पार्ट इस्तेमाल कर लेंगे लाइफ का।
तो ऑप्टिमम पर, purchase expense fair, sorry, the lease option purchase price expected lower than. दूसरा ये भी था कि जो खरीदेंगे वो फेयर मार्केट से हमें क्या मिलेगा, सस्ते में मिल जाएगा। मेजर पार्ट हम इस्तेमाल कर लेंगे। चौथे पॉइंट को मैंने बोला था हम अभी करेंगे, आज कवर करेंगे। पांचवा, lease के अंदर हम अपने अकॉर्डिंग मॉडिफिकेशन करवा सकते हैं। अगर lease टर्म को कैंसिल किया तो लेसी को सारा का सारा पेमेंट देना होगा, और अगर कोई भी गेन, इसको भी हम बाद में करेंगे, lease सेकेंडरी भी कंटिन्यू हो सकता है लेकिन फेयर मार्केट वैल्यू से कम रहेगा, और क्वेश्चन भी करेंगे। यानी सर बेसिकली lease में देखा जाए तो एक व्यक्ति जो है किराए पर सामान लेगा और एक व्यक्ति कौन होगा जो किराए पे सामान देगा। दो व्यक्ति हो गए ना। जैसे मान लेते हैं कि ये व्यक्ति है, ठीक है, और एक इधर व्यक्ति कर देते हैं। अब इसके पास एक एसेट्स है और ये एसेट्स इसको जरूरत है और ये खरीदना नहीं चाहता, ये रेंट देना चाहता है। ये चाहता है कि हम क्या पेड कर दे सर, रेंट पेड कर दे, ठीक है। तो जो ये वाला एसेट्स है ये इसको किराए पे दे देगा और ये क्या करेगा, इसको हर महीने एक रेंटल अमाउंट पेमेंट करता रहेगा। ये कहानी चलेगी। तो जिसने किराए पे लेगा, यानी इसने किराए पे लिया है, तो इसको अकाउंटिंग वर्ड में बोला जाएगा सर ये कौन है, लेसी। और जिसने सामान दिया है किराए पे, इसको अकाउंटिंग वर्ड में इसका नाम होगा लेसर। एग्जाम में हमारे लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अकाउंटिंग पूछा जा सकता है और लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अकाउंटिंग पूछा जा सकता है कि अगर लेसी हुआ तो वो कैसे अकाउंटिंग करेगा, अगर लेसर हुआ तो वो कैसे अकाउंटिंग करेगा। दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जा सकता है। इसके लिए रेंटल इनकम क्या होगा, इनकम, और इसके लिए रेंटल इनकम क्या होगा, एक्सपेंस। अगर मैं जर्नल एंट्री की बात करूं बेसिक, अभी आएंगे हम जर्नल पे, ये क्या करेगा, एसेट खरीद लिया, एसेट आ गया, किससे आ गया?
लेसर से। अब ये रेंट पेड करेगा हर बार, किसको रेंट देगा? Lease rent to lessor. अब पेमेंट कर देगा लेसर टू बैंक। उसके बाद इस रेंट को कहां दिखा देगा? प्रॉफिट एंड लॉस में, profit and loss to lease rent. बिल्कुल बेसिक सा जर्नल एंट्री है। दूसरी तरफ ये उल्टी एंट्री करेगा इसकी, इसने एसेट्स दे दिया किसको? लेसी को। इसके पास रेंट इनकम होगा तो रेंट क्रेडिट हो जाएगा, इसको डेटर बना देगा। इसके बैंक में यहां पैसे निकला है, इसके बैंक में पैसे आएंगे और ये प्रॉफिट एंड लॉस को क्रेडिट कर देगा। तो दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से अकाउंटिंग सीखना है। जो ये रेंट देगा ना, किसको रेंट देगा सर? ये ये सामने वाले पार्टी को। तो ये जो जितना टोटल रेंट होगा लाइफ में, टोटल रेंट पूरे लाइफ में, जैसे फॉर एग्जांपल पांच हजार रुपए है और मैंने दस साल के लिए lease पे लिया है, तो टोटल रेंट कितना देगा ये? पचास हजार। समझ रहे हो? इसके बाद दो चीजें हैं यहां पे, इसको हम क्या बोलेंगे? मिनिमम lease पेमेंट, एमएलपी बोलेंगे। क्या बोलेंगे इसको? एमएलपी। चलिए और एक्सप्लेन करते हैं, सारे वर्ड्स जानना जरूरी है। आपके सामने एक व्यक्ति मैंने क्या बनाया सर? ये बना दिया मैंने लेसी। अब आपको पता है लेसी कौन है? जिसने सामान किराए पे लिया होगा, फटाफट कमेंट में बताइए लेसी कौन है जिसने सामान किराए पे लिया होगा या जो किराए पे देगा, बताइए। सर आर्ट साइड से था लेकिन मैंने ग्रेजुएशन में bcom लिया है। मनीष आपको फिर थोड़े से इलेवेंथ की कुछ क्लासेस देखनी पड़ेगी जो कि मैंने कंटेंट में मैं डलवा दूंगा, अपडेट करवा दूंगा आपके फोल्डर में। आप बताइए कि रेंट, मैंने क्या क्वेश्चन पूछा था? लेसी जो रेंट पर लेगा, बिल्कुल सही, जो रेंट पर सामान लेगा उसको लेसी बोलेंगे। बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में समझते हैं भैया, ये रेंट पे सामान लेगा और एक ऐसा व्यक्ति भी होगा जो रेंट पे सामान देगा, है ना। ये रेंट पे सामान देगा तो इसको क्या नाम दिया था हमने? सर लेसर बोला था।
हम फाइनेंस lease कर रहे हैं, पहले ऑपरेटिंग lease की बात नहीं कर रहे, पहले हम फाइनेंस lease कर रहे हैं। तो एक एसेट्स ना इसने रेंट पे दिया, एक एसेट्स लिया रेंट पे इसने, एक एसेट सपोज इसने रेंट पे ले लिया। किस पे लिया सर इसने? रेंट पे। और रेंट बोला कि मैं पांच हजार रुपए दूंगा ईयर में, मैं कितने पेमेंट करूंगा? पांच हजार। और इसने जो एसेट्स लिया है ना रेंट पे, उसका टाइम है सपोज करो नाइन ईयर। क्या टाइम है उसका? नौ साल। और जो ये एसेट्स था ना इसके पास, इसके पास जो एसेट्स था नौ साल के बाद वापस इसके पास एसेट्स आ जाएगा ना। कब आ जाएगा इसके पास? आफ्टर, आफ्टर नाइन ईयर ये एसेट्स रिटर्न बैक आ जाना है किसके पास? लेसर के पास। और इस एसेट्स का लाइफ जो था मान लेते हैं दस साल था, इस एसेट्स का लाइफ दस साल था। और जो ये एसेट्स का कॉस्ट था, फेयर वैल्यू यानी मार्केट फेयर वैल्यू, एफबी बोल रहा हूं, मार्केट फेयर वैल्यू, वो था मान लेते हैं साठ हजार, या जनरली हम इसको मान लेते हैं उसका था पचास हजार। यानी लेसर ने एक एसेट्स पचास हजार का, जिसकी लाइफ कितनी है दस साल, उसको रेंट पे दे दिया लेसी को, और हर महीने ये पांच पांच हजार रुपए इसको रेंट देने वाला है। और इसने इस एसेट्स को कितने टाइम के लिए किराए पे लिया? नौ साल के लिए। तो इसका मतलब ये रेंट जो देगा दैट इज पैंतालीस हजार। और after the completion tenure nine year ये इसको एसेट्स वापस देगा जब, तो इनके और इनके बीच में ना एक बात होगी, एग्रीमेंट होगा। ये कहेगा यार तूने तो एसेट्स पूरा ही यूज कर लिया, अब ये एसेट्स मैं किसको दूंगा lease पे, एक काम कर तेरे तो यूज में ही है, तू ये वाला एसेट्स खरीद ही ले। तो मार्केट फेयर वैल्यू से इसे कम पे ऑफर किया जाएगा और इसे बोला जाएगा चल एक काम कर तू <clears throat> ये एसेट्स तेरे को दे दिया जाएगा। लेकिन ये बात एंड में ना बोल के स्टार्टिंग में ही ये बात तय हो जाता है।
कि भाई मेरे को तो 9 साल के किराए पे दे दे और ये एसेट्स मैं ही खरीद लूंगा तेरा 3000 में, खत्म कर कहानी। यानी ये पर्सन एक अपने मन से वैल्यू बोलेगा, एक ऐसा वैल्यू बोलने वाला है ये, और वो वैल्यू किस लिए बोलेगा? ये खरीदने के लिए। किस लिए बोलेगा? खरीदने के लिए, परचेज करने के लिए। किस लिए? और ये परचेज करने का जो ये वैल्यू बोल देगा ना, कौन बोलेगा परचेज कर लूंगा? लेसर बोलेगा या लेसी बोलेगा? लेसी बोलेगा। उसको बोलेंगे हम गारंटेड वैल्यू। उसको बोलेंगे क्या हम? गारंटेड वैल्यू। यानी इसने एक गारंटी दे दिया कि भैया मैं तेरे इस एसेट्स को खरीद लूंगा 2000 में, इस एसेट्स को खरीद लूंगा मैं 2000। किसने बोला? लेसी ने। इसको बोलेंगे हम गारंटेड वैल्यू, यानी गारंटेड रेजिडुअल वैल्यू, जिसको शॉर्ट फॉर्म में अब मैं बोलूंगा G R V, guaranteed residual value. और ये क्या हो गया? Rental value. तो क्वेश्चन आता है सर, अगर आपने एक वर्ड होता है मिनिमम lease पेमेंट, एग्जाम में यही पूछा जाता है, दैट इज इसको शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं एम एल पी। ये पता है क्या होता है? रेंट और प्लस में जी गारंटेड रेजिडुअल वैल्यू। तो आप मेरे मुझे बताइएगा एमएलपी, इस सवाल में मुझे निकाल के बताइए कि एमएलपी क्या है लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्या मैंने बताया कैसे निकलता है मिनिमम lease पेमेंट? एमएलपी का मतलब मिनिमम lease पेमेंट, जितना रेंट हुआ हो टोटल, जितना टोटल रेंट मिला हो और प्लस जो हमने एक प्रॉमिस किया था कि आपको हम देंगे, तो दोनों को अगर जोड़ दिया जाए तो उसे क्या बोला जाएगा? Minimum lease payment. तो यहां पे देखा जाए तो सर होगा कितने? सर 45,000 तो आपका रेंट था, प्लस मैंने गारंटी दिया दो हजार, तो कितना हो गया हमारा फोर्टी सेवन। यानी इस व्यक्ति के लिए कितना हो गया फोर्टी सेवन। अच्छा, गारंटी इसने दिया था ना। अब ऐसा, ऐसा भी हो सकता है, देखो कोई एसेट्स मैं यूज कर रहा हूं और दस साल से यूज कर रहा हूं, तो मेरी मालिक से अच्छी जान पहचान है। तो कई बार क्या होता है, एक दुकान जैसे मान लो मैंने ले रखी है और मालिक से मैंने दुकान ले रखी है और मेरी मालिक से जान पहचान है, दुकान एकदम कोने की है, फटा बहुत फर्स्ट क्लास चल रहा है, lease पे लिया हुआ है मैंने। पड़ोस वाला बोल रहा है यार तुम जा रहे हो यहाँ से, बोला हाँ यार अब सारा कुछ मैंने गांव में ही सेटल कर लिया है और मैं गांव में जाके करूंगा, अब दुकानदारी उकानदारी मेरे बस की बात नहीं है, वहीं पे रहूंगा, बहुत जितना काम कर रहा था कर लिया। तो पड़ोस वाला बोलता है यार ये वाली दुकान मुझे दिलवा दे, तू तो जानता है। ऐसा हो सकता है नहीं हो सकता कि यार मैं तो मालिक से डायरेक्ट बात नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि यार वो मुझे जानता नहीं है, तू बोल के मुझे दिलवा देना ये दुकान। यानी लेसी के लेसी ये भी कर सकता है कि जो एसेट्स वो खरीदने वाला है अपने बजाय किसी और को दिलवा सकता है, यानी थर्ड पार्टी को, ठीक है ना। तो मान लेते हैं यहां एक कौन इन्वॉल्व हो सकता है हमारा, थर्ड पार्टी। तो एमएलपी में जो आपका गारंटीड रेजिडुअल वैल्यू है इसमें कौन सा हो सकता है, या तो मेरे द्वारा दिया जाए या किसके द्वारा दिया जाए, थर्ड पार्टी के द्वारा दिया जाए, तो उसे बोलेंगे हम मिनिमम lease पेमेंट। चलो एक सवाल का जवाब देना मुझे। मान लो मेरा रेंट है बीस हजार पर एनम और मैंने टेन ईयर के लिए लिया और third party third party four thousand payment करने की बात कर रहा है, ठीक है। अब देखो, जब या तो मैं गारंटी दूंगा या थर्ड पार्टी, क्या दोनों दे सकता है यहाँ पे? नहीं दे सकता। अगर मैं परमिशन दूंगा तभी थर्ड दे सकता है। थर्ड पार्टी ने बोला कि मैं इसको परचेज कर लूंगा इतने अमाउंट में। आप बताइए एमएलपी क्या है यहाँ पे? एमएलपी सर, एमएलपी क्या होगा यहाँ पे? सर सबसे पहले तो रेंट जोड़ लो आप, यानी टोटल आप दो लाख रुपए रेंट दोगे। सर दो लाख कैसे, पूरे दस सालों में, और थर्ड पार्टी ने गारंटीड वैल्यू कर दिया है, तो गारंटीड वैल्यू कितने हो गए, चार हजार। तो जवाब कितना आ जाएगा, दो लाख चार। समझ में आया एमएलपी क्या होता है? बिल्कुल सिंपल सा पॉइंट है, ठीक है। चलिए अब मैं यहां पे हम्म, मैं लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या होता है एमएलपी, मैं एमएलपी लिख रहा हूं। नंबर वन, कैसे निकालेगा लेसी, कैसे निकालेगा? टोटल रेंट जितना भी रेंट पेड होगा प्लस गारंटेड रेजिडुअल वैल्यू, या तो सेल्फ का हो या प्लस गारंटेड रेजिडुअल वैल्यू किसका, थर्ड पार्टी का, दोनों में से किसी एक का होगा। इनको ऐड कर देंगे तो दैट इज आ जाएगा हमारा M L P. Short form use कर रहा हूं, एमएलपी का मतलब क्या होता है? मिनिमम lease पेमेंट। ठीक है, क्लियर है ये। अब सर लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या होगा एमएलपी, ये भी जानना होगा हमें। तो सर जो इसके लिए एमएलपी वो मेरे लिए एमएलपी, यानी सर अगर मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से एमएलपी पूछते हो तो जितना पैसा वही देगा वही तो मिलेगा मुझे, है कि नहीं बताइए, सेम ही रहने वाला है। लेकिन एक ट्विस्ट है इसमें। Total rent paid by lessee plus unguaranteed, sorry guaranteed residual value किसके द्वारा, लेसी या फिर उसके बिहाफ पे थर्ड पार्टी, थर्ड पार्टी, ठीक है। साथ के साथ अब मुझे एक बात बताना, पिछले एग्जांपल पे चलते हैं फिर से।
अब इसने इस वाले एग्जाम्पल में दो हजार रुपए का गारंटी दिया। अब ये एंड में मना भी तो कर सकता है दसवें साल में, कभी मैं नहीं खरीद रहा जा, ऐसा भी हो सकता है। और ये बड़ा चालाक होता है लेसर, लेसर इससे भी एक तरीके से गारंटीड वैल्यू रखवा लेता है और प्लस ये अपने साथ कोई और भी बायर ढूंढ रहा होता है, कोई और भी बायर ढूंढ रहा होता है। सर ऐसा क्यों करेगा बायर? मान लो आपकी मशीनरी है, आपने सामने वाले को तो बोल दिया कि दो हजार में, प्लस आप अपनी भी एक सेटिंग लगाओगे। क्या सेटिंग लगाओगे कि यार मेरा कोई एसेट्स ये महंगा खरीद ले। मान लो आपके नोन में कोई है, उसने बोला यार मैं पांच में खरीद लूंगा इसको, कितने में खरीद लूंगा मैं? पांच में। और उसने बोल रखा है कितने में? दो में। टर्म्स एंड कंडीशन तो ये है कि भाई मुझे दो में देना पड़ेगा, लेकिन बाहर वाला एक वैल्यू हमें इसका बता रहा है, नहीं बता रहा? बता रहा है पांच। तो यहां पे दो अगर मुझे मिल गए तो तीन हजार का हमारा लॉस हो जाएगा। हो जाएगा नहीं हो जाएगा? क्योंकि अगर मैं इसे दो में दे दूंगा और बाहर वाला मुझे ऑफर कितने का कर रहा है? पांच का, तो वो हमारा लॉस हो जाएगा, जिसको हम बोलेंगे। और अगर इसको नहीं दिया तो हम बाहर वाले को पांच दे देंगे, तो इसका मतलब सर इसमें दो तो गारंटेड मिलना ही मिलना था और तीन ऐसे मिले जो कि गारंटी किसी ने, तो ऐसे वैल्यू फेयर वैल्यू को अगर इनके बीच का डिफरेंस देखें तो उसको बोलते हैं अनगारंटीड रेजिडुअल वैल्यू। ठीक है सर, अनगारंटीड रेजिडुअल वैल्यू क्या होता है? मार्केट वैल्यू और जो लेसी ने पेमेंट बताया है उन दोनों के बीच का डिफरेंस। अगर मेरे वाले सवाल में देखो तो दो हजार इसने देना है, मैंने आउटसाइडर को बायर को कितने में बोल दिया कि भैया मिल जाएगा मुझे पांच हजार में मिल जाएगा, तो इसको बोलेंगे हम फेयर वैल्यू। फेयर वैल्यू कितना हो गया इस एसेट्स का, जो कि रेजिडुअल वैल्यू की बात करें, रेजिडुअल मतलब लास्ट में बिकेगा, स्क्रैप में बिकेगा, कितने का है? पांच हजार। और सामने वाले ने कितना गारंटी दे रखा है, तो बताओ इसमें अनगारंटी वैल्यू कितनी है? तीन हजार। तो अनगारंटी वैल्यू कितनी हो गई यहां पे? तीन हजार रुपए हो गई। तो यहां पे देखा जाए तो इसके अंदर प्लस हो जाएगा हमारा unguaranteed value U G R V, unguaranteed residual value भी। सर अनगारंटीड रेजिडुअल वैल्यू क्या होता है हमारा, यहीं पे लिख दें फॉर्मूला इसका।
क्या हो सकता है? आप खुद बना सकते हो, फॉर्मूला है नहीं ऐसा कोई formula. Unguaranteed residual value is equal to fair value minus guaranteed residual value, यही बन गया ना। तो इसके लिए lease पेमेंट क्या होगा? मिनिमम lease पेमेंट कि भैया जो तेरा रेंट आया वो, और जो तूने गारंटी दिया वो, और जो अनगारंटेड दिया वो। पिछले वाले एग्जाम्पल में इसके लिए सैंतालीस हजार था मिनिमम lease पेमेंट, क्योंकि ये सैंतालीस ही करता, और इसके लिए कितना बन जाता, क्योंकि पांच हजार का गारंटी मिल गया तो पैंतालीस और पांच इसके लिए पचास हजार माना जाता, ठीक है। तो इसके लिए ये होगा। अब इसके अंदर ना, <clears throat> इसके अंदर एक और थर्ड पार्टी आएगा, और वो थर्ड पार्टी पता है कौन होगा? जो कि अनगारंटीड रेजिडुअल। यहां पे कितने पार्टी इन्वॉल्व है, मैं या मेरे बिहाफ पे कोई और। यहां पे पता कौन होगा भाई, तो तेरे से पेमेंट आना है या तुझसे आ जाएगा या तेरे बिहाफ पे किसी से आ जाएगा, और एक मेरे बिहाफ पे भी किसी से आ जाएगा। तो यहाँ पे कितने लोग हो गए एक तरीके से, चार हो गए। समझ में आई बात आपको? तो यहाँ पे हमने देखा मिनिमम lease पेमेंट किसके हिसाब से सर, मिनिमम lease पेमेंट किसके, दोनों के हिसाब से, एक तो आपका लेसर के हिसाब से और एक लेसी के हिसाब से। हालांकि इसे मिनिमम lease पेमेंट भी नहीं कहते, मैं इस पॉइंट को हटा देता हूं अभी, एक मिनट रुक जाइए। <clears throat> मिनिमम lease पेमेंट तो दोनों के लिए समान ही रहना चाहिए, इन्वेस्टमेंट में डाल देते हैं इसको। मिनिमम lease पेमेंट भाई साहब यही रहेगा, मिनिमम lease पेमेंट यही रहेगा। अब यहां पे हम निकालेंगे एक वर्ड। सबसे पहले आपने क्या क्या सीख लिया यहां तक टर्म्स, मिनिमम lease पेमेंट क्या होता है, गारंटीड वैल्यू क्या होता है, अनगारंटीड वैल्यू क्या होता है, रेंटल वैल्यू क्या होता है, लेसर कौन होता है और लेसी कौन होता है, ये सारी चीजें सीख ली आपने। अब हम देखेंगे ग्रॉस इन्वेस्टमेंट किसको कहते हैं, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट, ठीक है ना। तो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट ये, क्योंकि इन्वेस्टमेंट ये करेगा या ये करेगा, लेसी कर रहा है इन्वेस्टमेंट या लेसर कर रहा है, लेसर कर रहा है, तो इसके लिए ग्रॉस इन्वेस्टमेंट क्या होगा लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से, gross investment is equal to MLP plus unguaranteed residual value. और सर अनगारंटीड रेजिडुअल वैल्यू क्या होता है, फेयर वैल्यू माइनस में गारंटीड रेजिडुअल वैल्यू, इसे बोलेंगे ग्रॉस इन्वेस्टमेंट। देखिए पहले मतलब जो मैं lease में टोटल टर्म यूज कर रहा था ना, उसके बदले मैंने एक वर्ड और एड ऑन कर दिया। देखो जो इसके लिए एमएलपी होगा वो मेरे लिए एमएलपी होगा, लेकिन ग्रॉस इन्वेस्टमेंट इसके लिए क्या हो जाएगा सर, इसके अंदर और एक पार्ट ऐड हो जाएगा। क्या ऐड हो जाएगा सर, एक और पार्ट बताइए, अनगारंटीड वैल्यू। अनगारंटीड वैल्यू कैसे निकालेंगे, नीचे मैंने फॉर्मूला लिख दिया और पीछे हमने समझ भी लिया। यहां तक किसी बच्चे को डाउट है तो बताइए, यहां तक क्लियर है? बढ़ जाए आगे। चलिए अगर यहां तक समझ में आ गए तो कुछ और बातों पे हम डिस्कशन करते हैं। चलिए सर, मान लो आज है 2023, मतलब अभी 2023 चल रहा है, और मैंने एक सामान किराए पे लिया। आप जानते इन्फ्लेशन क्या होता है? आप तो फर्स्ट ईयर में आ चुके हो। इन्फ्लेशन का मतलब क्या होता है? ये है लेसी। इन्फ्लेशन क्या होता है हमारा बताओ? महंगाई। <clears throat> ये तो हिंदी हो गया। इन्फ्लेशन जैसे मान लेते हैं एक एग्जाम्पल, हम आटे की बात कर लेते हैं, हर किसी के ऊपर इन्फ्लेशन अलग अलग होता है। आटा 2000 में था 10 रुपए किलो, ठीक है ना, 10 रुपए केजी था। यानी आटा मैं 2000, 2000 क्या है सर, ये ईयर है 2000, सन 2000, ठीक है ना। 2000 में मैं एक किलो आटा कितने रुपए में खरीदा करता था? 10 रुपए में। और अब 2023 में देखा जाए तो ये आटा जो है मैं खरीदने लगा हूं, अब बताओ कितने का आता है? 40 रुपए का। मिनिमम 40 रुपए। थोड़ा बढ़िया खाओगे, थोड़ा बहुत दिखाओगे कि हम भाई ये ब्रांड खा रहे हैं, वो ब्रांड खा रहे हैं, बीमार तो वैसे भी पड़ना ही पड़ना है, तो 40 रुपए किलो है ना। तो 10 रुपए का सामान 40। अब हमारे 10 रुपए की जो वैल्यू थी 2000, अब 2000 जितना सेटिस्फेक्शन मुझे 2000 में 10 रुपए में मिल रहा था, अब सेम सेटिस्फेक्शन मुझे 2023 में कितने में मिल जाएगा? अगर आपको कोई कहता है कि भाई मेरे को तू 10 रुपए दे दे 2000 में और मैं तेरे को 2023 में 30 रुपए दे दूंगा, तो आपको लगेगा यार 3 गुना हो गया पैसा हमारे 20 साल में, तो लग रहा है ना 20 साल में तो 3 गुना होगा, लेकिन ये तो आप लॉस में हो।
सोचो, जो सामान उस दिन खरीद सकते थे और उसके पेमेंट देने के बाद भी आज आप तीस रुपए में नहीं खरीद पा रहे हो, ऐसा ही होगा ना। तो आपको एक पल को ऐसा लगेगा यार मेरे पैसे तो डबल ट्रिपल हो गए, बढ़िया है, दे देते हैं। लेकिन इन्फ्लेशन रेट को अगर आप देखोगे ना तो आपको पता लगेगा आप तो नुकसान में बैठे हो, यहाँ पे भी आपका दस रुपए का लॉस है। यानी हमारा रुपए का value day by day depreciate होता जा रहा है। पहले सौ रुपए खर्च करते थे तो सौ रुपए बड़े दिनों तक चलता था, अब सौ रुपए में कुछ भी नहीं आता। बोलते हैं ना, पहले जमाने में आपने सुना होगा, आप अपने दादा दादी <clears throat> से जब आप बात करेंगे तो वो बताएंगे कि पहले भाई बीस रुपए में पूरे महीने का खर्चा चलता था और उसमें भी पैसे बच जाते थे बीस रुपए तनख्वाह में। आज बीस रुपए में एक ब्रेड का पैकेट भी अच्छा नहीं आ रहा। तो वो क्या है, उस टाइम पे बीस रुपए आज के दस हजार के बराबर हो चुके हैं, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं जब ये पॉइंट्स आया ना, आप ये समझ पा रहे हो कि ये तो कई बार आपको बैंक में ना होता है क्या है, बैंक के अंदर ऐसा रहता है कि भाई आप देखते हो कि पैसे डालो और दस साल में डबल। जब भी इन्वेस्टमेंट करना है तो आपने ये देखना है इन्फ्लेशन रेट। आप देखते हो ना कि भैया हमने बैंक में एफडी कर दिया एक लाख रुपए और दस साल बाद हमें मिल जाएगा दो लाख रुपए। अब आपको ये चेक करना है कि अगर आपका आज दस रुपए किलो आटा है और दस साल बाद अगर बीस रुपए किलो आटा है तो आपके पैसे डबल नहीं हुए, आपके पैसे डबल नहीं हुए, सिर्फ इन्फ्लेशन रेट को कंपनसेट कराया गया, आपको कोई बेनिफिट नहीं है यहां पे। और अगर बैंक वाला आपको बोल दे कि दस के बदले हम अठारह दे देंगे तब तो आप नुकसान में ही हो, तो बैंक में पैसा जमा करना बेवकूफी है। हाँ, बैंक वाला बोले कि मैं आपको इसके बदले पच्चीस कर दूंगा दस साल में, तब आपने पांच रुपए इन्वेस्टमेंट पे कमाया है। दस के आपके पच्चीस हुए हैं तो आपने पंद्रह रुपए नहीं कमाए, सिर्फ कितने कमाए, पांच रुपए। तो ये समस्या पता है किसके पास आ गया, ये समस्या आ गया लेसर के पास। ये सेम समस्या क्रिएट हो गया पता है किसके पास सर, ये सेम समस्या आ गया हमारा लेसर के पास। सर क्या समस्या आया इसमें लेसर के पास, वो आज एक एसेट्स खरीद लेता था जिसकी कीमत थी पचास हजार और इसने सामने वाले पार्टी को रेंट पे दे दिया, इसको दे दिया है किस किस पे, रेंट पे, और इसने प्रॉमिस किया कि मैं भाई तेरे को छह हजार रुपए दे दूंगा और दस सालों तक दूंगा, और एसेट्स की लाइफ भी दस साल है मान लो। तो ये तो एक पल को ये सोच रहा है कि भाई मेरे तो पचास हजार के कितने बन जाएंगे दस साल बाद, साठ हजार, यानी पचास हजार के कितने बन रहे हैं, और प्लस रेजिडुअल वैल्यू भी मिल जाएगा तीन हजार रुपए, तो मेरे तो बन गए कितने, तिरसठ हजार। तो मैंने तो तेरह हजार कमा लिया। नॉर्मल इंसान तो यही सोचेगा भाई पचास का सामान दिया, दस साल के लिए किराए पे दिया, तिरसठ बन गए, बढ़िया है। लेकिन अब ये देखेगा कि यार अगर मैं पचास हजार बैंक में एफडी करता तो वो तो एक लाख बन जाता, दस सालों में तो डबल हो जाता लगभग लगभग, तो ये तो नुकसान में रहा, ये चालाकी में तो नहीं रहा। तो अब ये क्या करेगा, lease पेमेंट डिसाइड करेगा इन्फ्लेशन रेट को ध्यान में रखते हुए, और पहले कैलकुलेट कर लेगा। यानी जो ये रेंट दे रहा है पहले साल में, फर्स्ट ईयर में जो इसको रेंट मिलेगा छह हजार तो मिल रहा है इसको रेंट, लेकिन ये छह हजार के बराबर ही नहीं है, कम हो गई इसकी वैल्यू तो, क्योंकि जो चीजें मैं एक साल पहले छह हजार में खरीद पा रहा था, एक साल बाद वो छह हजार में है ही नहीं। तो मान लेते हैं वो नाइन्टी परसेंट हो गया है, जीरो पॉइंट नाइन हो गया है, तो ये मानेगा कि भैया मुझे कितने मिल गए, चौवन सौ। तुम छह हजार दे रहे हो ना, वो छह हजार के बराबर नहीं है, वो कितने के बराबर है, फिफ्टी फोर हंड्रेड। फिर दूसरे साल इसको रेंट मिलेगा छह हजार, तो बोलेगा भैया छह हजार थोड़ी मिला, और दूसरे साल दो साल बाद तो छह हजार की वैल्यू और कम हो जाएगी। मान लेते हैं जीरो पॉइंट एट हो गया दो साल बाद, तो ये हो गया आपके इकतालीस। अब तीसरे साल मान लो छह हजार मिलेगा, यानी भाई छह हजार मुझे तीन साल बाद मिल रहा है, तो इसकी वैल्यू और क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी। मान लेते हैं जीरो पॉइंट सेवन हो गया तो बयालीस। तो इसे हालांकि आपको नजर आ रहा है कि तीन साल में अठारह हजार इसे मिले हैं, लेकिन एक्चुअल मायने में देखा जाए तो तीन साल में इसे अठारह हजार नहीं मिले। एक्चुअल मायने में देखा जाए तो सर तीन साल में इसको मिले हैं मात्र चौदह हजार चार सौ। कितने मिले हैं, चौदह हजार। यानी जो अठारह हजार है उसकी आज की डेट पे कितनी वैल्यू है, चौदह हजार चार सौ। तो इस पॉइंट को जब हम रुपए को प्रेजेंट वैल्यू से कंपेयर कर देते हैं, इसको बोला जाता है प्रेजेंट वैल्यू। पीवी कर दिया मैंने, इसको क्या बोला जाता है, प्रेजेंट वैल्यू, ठीक है ना। तो what is the present value sir, जो पेमेंट हमें हर साल मिल रहा है कई सालों के बाद मिलेगा, तो हम आज ही पता कर लेंगे कि भाई तू कल छह हजार देगा उसका प्रेजेंट वैल्यू ये होगा, अगले साल देगा उसका प्रेजेंट वैल्यू ये होगा, उससे अगले साल देगा प्रेजेंट वैल्यू। प्रेजेंट मतलब आज के हिसाब से। ऐसे ही मैं दस सालों का कैलकुलेट कर लूंगा, अगर मेरा पचास हजार रुपए से ऊपर बैठ रहा होगा प्रेजेंट वैल्यू तब तो मैं इन्वेस्टमेंट कर दूंगा, अगर पचास हजार से कम बन रहा होगा प्रेजेंट वैल्यू तो मैं इन्वेस्टमेंट के लिए मना कर दूंगा, बोलूंगा भाई तेरे को पचास हजार रुपए आज दे रहा हूं और तू मुझे दस साल बाद लौटाएगा और दस साल बाद वो मेरे चालीस हजार के बराबर का वैल्यू रह जाएगा, तो मैं क्यों दूं तुझे किराए पे, समझ रहे हो। तो बैंक वाले जो ब्याज व्याज देते हैं ना, ये कभी ब्याज नहीं देते, ये सिर्फ इन्फ्लेशन रेट दिया जाता है।
और ब्याज नहीं होता, वो लोगों का थॉट होता है। वो आगे चल के आप फाइनेंशियल मैनेजमेंट में पढ़ोगे ये सारी चीजें कि क्या चीजें हैं। आपको बस एक छोटा सा पॉइंट यहाँ पे दिखाया जा रहा है, ठीक है। यानी सर जो lease मिल रहा है यहाँ पे, हमें इन सभी lease का प्रेजेंट वैल्यू भी निकालना पड़ेगा, है ना। और सर प्रेजेंट वैल्यू कैसे निकाला जाता है, आपको निकालना नहीं है, मैं कैलकुलेटर पे निकालना भी बता दूंगा कि कैसे निकाला जाता है। और हर बार आपको क्वेश्चंस में गिवन होता है कि भैया प्रेजेंट वैल्यू कैसे होगा, ठीक है ना। एक तो आपको क्वेश्चन में गिवन होगा, एक मैं निकालना बता दूंगा। चलो एक बार क्वेश्चन में गिवन है, एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं, फिर उसी को मैं निकालना भी सिखा दूंगा साथ के साथ कैसे। कैलकुलेटर आप सभी के पास है तो आराम से आप सीख सकते हो। तो अब हमें क्या करना है, पहले देखा ग्रॉस और फिर एमएलपी अनगारंटेड वैल्यू, फिर आपका <clears throat> मिनिमम lease पेमेंट क्या है। अब निकालेंगे सर एक और पॉइंट निकालेंगे, पहले हम प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेते हैं तब देखेंगे, ठीक है। चलो क्वेश्चन में देखेंगे तब मैं यहां पे लिखूंगा। एक आपके सामने क्वेश्चन है, ये आपके बुक में नहीं है, ये क्वेश्चन अलग से लिया गया है। ये सीए इंटरमीडिएट का क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन था, यहां पे देख लिया। तो देखते हैं, कहता है fair value of machine, machine कितने का है सर, 48 लाख का है, जिसका lease टर्म कितने साल होगा, 5 साल, और हर साल मुझे 8 लाख रुपए का lease रेंट मिलेगा। गारंटेड, इसने गारंटेड दे दिया कितना हमारा, 1,60,000, 1.6। और इसने एक्सपेक्टेड रेजिडुअल वैल्यू यानी market value, fair value expected करता है कि भैया कितना मिल जाएगा। आप यहां पे क्या अनगारंटेड रेजिडुअल वैल्यू निकाल पाओगे? क्या बताया था अनगारंटेड रेजिडुअल वैल्यू, जितना गारंटी दिया और फेयर वैल्यू दोनों का डिफरेंस क्या हो जाएगा, अनगारंटेड रेजिडुअल वैल्यू। निकाल पाओगे नहीं निकाल पाओगे? और ये रेट दे रखा है इंटरनल, इसको हम इंप्लिसिट रेट भी बोलते हैं, और दैट इज ये इन्फ्लेशन रेट होता है। और बोलता है कि भैया इन्फ्लेशन रेट ऐसा है, अगर आज के 1 रुपए आपको कल 1 साल बाद को 1 रुपए देगा तो वो 1 रुपए के बराबर नहीं होगा, वो छियासी नाइन सिक्स के बराबर होगा पॉइंट। और अगर 2 साल बाद को 1 रुपए देगा तो वो इसके बराबर होगा, अगर 3 साल बाद कोई देगा तो वो इसके बराबर होगा, 4 साल बाद देगा तो कोई 5 साल के बाद होगा। ये रेट कई बार आपको तो दे रखा है तो आप तो निकाल दोगे, अभी मैं आप निकाल के भी दिखा दूंगा। अगर ये रेट ना दे रखा हो तो कैलकुलेटर पे कैसे निकालते हैं वो भी मैं बता देता हूं। देखो कैलकुलेटर पे कैसे निकाला जाएगा।
आपको कैलकुलेटर पे one divide step number one, one फिर डिवाइड करना है, कितने परसेंट है आपका, पंद्रह है, तो वन प्लस में जीरो पॉइंट वन फाइव, यानी आप पहले ही डिटरमाइन कर ले वन प्लस में जीरो पॉइंट वन फाइव कितना होगा। अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो वन डिवाइडेड बाय one point one five बन रहा है, ठीक है। तो आप कैलकुलेटर पे वन डिवाइडेड बाय one point one five कर लिया। अब इक्वल टू प्रेस करना है बस, जैसे इक्वल टू प्रेस करोगे पहले साल का आ जाएगा, जो यहाँ पे दिख रहा है एग्जैक्ट वैल्यू दिखेगा आपको। फिर एक बार और प्रेस करोगे तो दूसरे साल का आ जाएगा, एक बार और प्रेस करोगे तो कौन से साल का आ जाएगा, तीसरे साल का आ जाएगा। एक बार और प्रेस करोगे तो कौन से साल का आ जाएगा, चौथे साल का। देखो चौथे साल का सत्तावन सत्रह आ रहा है, वहां भी सत्तावन सत्रह है पॉइंट राउंड फिगर में। एक बार और प्रेस करोगे तो कितना आ जाएगा, पांचवें साल का। इसको जितने साल का चाहिए equal to equal to press करते जाना है आपको, उतने साल का मिल जाएगा। बाय चांस आपको एग्जामिनर ने दिया नहीं ये डिस्काउंटिंग रेट और बोल दे, इसको डिस्काउंटिंग रेट भी बोलते हैं, ठीक है ना, याद रखना। कुछ कुछ वर्ड है जो कि हमारे बुक के हिसाब से थोड़े टेक्निकल वर्ड होते हैं, लेकिन समझोगे तो मतलब बड़ा आसान होता है उसका, ठीक है ना। तो उसको डिस्काउंटिंग रेट ही बोल देते हैं कि डिस्काउंट करके हमारे पैसे कम हो रहे हैं, तो इसका मतलब डिस्काउंटिंग हो गया हमारा पैसा, ठीक है। अब क्वेश्चन में पूछा गया अन अर्न लीव फाइनेंस। सबसे पहले हम यहाँ पे क्या निकालेंगे, किसके पॉइंट ऑफ व्यू से निकालना है, क्या बताया है, लीज्ड अ मशीन, किसके पॉइंट ऑफ व्यू से निकालना है, लिमिटेड कुछ भी नहीं बताया। अब हाँ, ये लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं निकालना है, मैं बता देता हूं किसके पॉइंट ऑफ व्यू से निकालेंगे हम, लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे पहले तो आपको हर साल का lease अमाउंट पहले हम नॉर्मल निकाल लेते हैं लेसर के पॉइंट ऑफ व्यू से। एमएलपी, एमएलपी निकालना है किसके पॉइंट ऑफ व्यू से सर, एमएलपी या फिर एमएलपी की जगह पे मैं बोल दूं ग्रॉस इन्वेस्टमेंट निकालना है, डायरेक्ट ग्रॉस इन्वेस्टमेंट किसके पॉइंट ऑफ व्यू से, आप देख लो एक बार फॉर्मूला भी दिखा देते हैं ताकि आपको याद रहे। कहां चला गया भाई, नहीं फॉर्मूला चार्ट बनाया था ना हमने, ये रहा। मुझे ग्रॉस इन्वेस्टमेंट निकालना है किसके पॉइंट ऑफ व्यू से, क्या ऐड करना है क्या लेस करना है, देख लो आप, निकाले वहां पे, यही सेम अप्लाई करेंगे। हमें चाहिए एमएलपी, एमएलपी में क्या ऐड कर देंगे, और एमएलपी कैसे निकलता है सर, एमएलपी निकलता है ये प्लस में गारंटीड रेजिडुअल वैल्यू। अगर मैं एमएलपी का फॉर्मूला लिखूं यहाँ पे, MLP is equal to rent यानी lease प्लस में गारंटीड रेजिडुअल ठीक रहेगा ये। चलिए अब निकाल के देखते हैं यहाँ पे, आ जाओ आ जाओ, क्वेश्चन कहाँ है, ये रहा। तो सर रेंट, रेंट कितना है, रेंट कितना है, यानी मिनिमम lease टर्म्स है ना, lease रेंटल कितना है हमारा सर, lease रेंटल, अरे दो दो, ओहो चलो अब लिख लेते हैं इसको, पहले हम डाल देते हैं। चलिए lease rental, sir lease rental क्या है, पाँच सालों तक और एक साल का आठ लाख, तो आठ लाख इंटू में पाँच, दैट इज चालीस लाख। अब इसमें क्या ऐड कर दोगे सर, गारंटीड वैल्यू, तो गारंटीड रेजिडुअल वैल्यू कितना गारंटी दिया था उसने, एक साठ ऐड कर देंगे। और आपको ग्रॉस इन्वेस्टमेंट निकालने के लिए इसके अंदर और प्लस क्या कर दो, अनगारंटीड रेजिडुअल वैल्यू, क्योंकि ये हिस्सा तो एमएलपी आ गया अनगारंटीड, तो अनगारंटीड कितना आया भैया, फेयर में कितना मार्केट में चल रहा था तीन लाख, तुमने गारंटी कितने की दे रखी है एक साठ का, तो कितने बच गए एक चालीस। इसका मतलब टोटल कितने हो गए तिरतालीस लाख, चालीस और तीन तिरतालीस होंगे ना, यानी इसकी वैल्यू ये आ गई, समझे। अब मैं जानना चाहता हूं इसकी प्रेजेंट वैल्यू भी बताओ आप, तो प्रेजेंट वैल्यू कैसे निकालेंगे, बहुत ही सिंपल है हमें, लेकिन पांच सालों का अलग अलग करना होगा। मैं टेबल ही बना देता हूं यहाँ, यहाँ पे लिख लेते हैं अमाउंट, यहाँ पे लिख लेते हैं पीवीएफ और यहाँ पे लिख लेते हैं उसका प्रेजेंट वैल्यू। चलिए ज्यादा नहीं चाहिए। यहाँ पे अमाउंट लिख लेते हैं, अमाउंट की जगह पे मैं रेंट लिख दूं, रेंट, और यहाँ पे प्रेजेंट वैल्यू जिसको पीवीए बोलते हैं, और प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर को एफ बोल देते हैं, इसको पीवीएफ भी बोला जाएगा। और कितने परसेंट हमारा पीवीएफ, पंद्रह परसेंट है ना, और कितने सालों का हमारा पंद्रह परसेंट, पांच सालों का, तो फाइव ईयर का पंद्रह परसेंट, ऐसे करके कुछ लिखा हुआ कई बार बुक में मिलेगा, तो इसका मतलब ये होता है, बाकी आप ना भी लिखो तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है, सिर्फ पीवीएफ लिख दोगे। इसके बाद इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आ जाएगा प्रेजेंट वैल्यू। इसको अगर मैं नंबर वन दे दूं, इसको नंबर टू, तो प्रेजेंट वैल्यू क्या होगा, एक गुणा में दो, ठीक है, चलिए इसके में क्या लिखोगे सर, इसमें ईयर लिख लेते हैं। पहले साल में रेंट कितना मिलेगा, 8 लाख, और पहले साल का पीवीएफ फैक्टर क्या है, 0.86। ठीक है सर, दूसरे साल में कितना मिलेगा और इसका प्रेजेंट वैल्यू क्या दे रखा है, 755 कितने, 61। तीसरे साल में और इसका क्या वैल्यू है, 65। फोर्थ ईयर में, लेकिन फोर्थ ईयर में 80 वैसे मिल रहा है, लेकिन इसका वैल्यू क्या बन जाएगा, कितने परसेंट, 518। फिफ्थ ईयर में इसका वैल्यू क्या बन जाएगा, 4972। अब फोर्थ ईयर में ही मुझे ये भी वैल्यू रिसीव होगा और ये भी वैल्यू रिसीव होगा, क्योंकि ये चौथे साल में मिलेगा। ऐसा तो है नहीं कि पहले साल में ये मुझे बेच दूँगा मशीनरी को। ये कब मिलेगा हमें, सॉरी फिफ्थ ईयर में। कब मिलेगा हमें, फिफ्थ ईयर में। तो फिफ्थ ईयर में हमें और भी चीजें मिलने वाला है, दैट इज आपका 160 और 140। तो सर इसका भी रेट क्या होगा, 0.4972 और 0.4972। अब इसको मल्टीप्लाई करो, इसका शॉर्टकट भी है लेकिन हम शॉर्टकट पे नहीं जाएँगे बिल्कुल भी, ठीक है, हमें लॉन्ग प्रोसेस से ही जाना पड़ेगा अभी फिलहाल। शॉर्टकट हम एफएम जब करेंगे तब सिखाऊँगा मैं। 695680 point seven five six one six zero four eight eight zero point six five seven five पाँच लाख छब्बीस हजार point five seven one eight four five seven double four zero. मैंने कई जगह पे 80,000 लिख दिया है ना, और ये 80,000 नहीं है, 8 लाख है। तो ये कहीं आप कैलकुलेशन करें तो गलत ना समझ लेना, ये, ये ठीक है। इनटू में point four seven four nine seven two, ये आ गया three nine three nine डबल सेवन, चलो एक साठ, ये आ गया seven nine five five two one forty, ये आ गया सिक्स नाइन सिक्स जीरो एट, अरे सिक्स जीरो एट, ठीक है। अब इन सभी को जोड़ दो, इन सभी को क्या करो, जोड़ दो। तो जोड़ते हैं six nine five six eight zero, six zero four double eight zero, five two six triple four five seven four four zero, three nine double seven six zero, seven nine five five two, six nine six zero eight. Total check कर लेना, गलत भी हो सकता है ये। Two eight three zero nine two zero, total check कर लीजिएगा। तो टोटल वैल्यू यहाँ पे कितना आ रहा था, जबकि यहाँ कितना आ गया। तो हमारा ये भी एमएलपी है, ये क्या था हमारा ग्रॉस इन्वेस्टमेंट, ये भी हमारा ग्रॉस इन्वेस्टमेंट ही एक तरीके से है, ठीक है ना। अगर मैं एमएलपी बोलूं, <clears throat> ये भी क्या है हमारा, क्योंकि यही सारा टोटल किया है, ये भी क्या है हमारा ग्रॉस इन्वेस्टमेंट, लेकिन ये प्रेजेंट वैल्यू है उसका। ऊपर वाला ग्रॉस इन्वेस्टमेंट नॉर्मल है और ये वाला जो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट निकाला है वो क्या है हमारा प्रेजेंट वैल्यू है। यहां तक देखिए पहले, यहां तक किसी को डाउट? वन प्लस वन फाइव कैसे होगा, जोड़ दीजिए आप सिंपल। वन फाइव क्या है, ये रेट पंद्रह परसेंट को हम one point, one, zero point one five बोलते हैं पंद्रह परसेंट को, ठीक है। पंद्रह परसेंट को जीरो पॉइंट वन फाइव बोलते हैं। शायद आपकी किताब में भी ये क्वेश्चन हो सकता है मेरे ख्याल। पहले बताइए यहां तक क्लियर है तो फिर मैं एक और पॉइंट आगे ऐड कर दूं, बताइए जल्दी जल्दी बता दीजिए यस और नो। है क्या सेम क्वेश्चन?
अच्छा देखा ना, आप बताइए सभी बच्चे को जितने भी लाइव है, फिर मैं आगे बढ़ जाऊंगा, एक और पॉइंट लिखने वाला हूं। हम्म हम्म हाँ, क्योंकि अभी नया आया है तो उसके हिसाब से दे देते हैं। चलो चलो। सर फिफ्थ ईयर के बाद एक साठ क्यों किया? फिफ्थ ईयर के बाद, क्योंकि ये फिफ्थ ईयर के बाद मुझे और भी ये पैसे मिलेंगे। एक लाख साठ हजार क्या है सर, ये भी मिलेगा मुझे पांचवें साल, और ये भी मुझे एक चालीस भी पांचवें साल में मिल जाएगा, पॉइंट ऑफ व्यू लेसर, तो इसलिए इसका भी मैंने प्रेजेंट वैल्यू निकाल लिया। यानी यहाँ पे ये प्रेजेंट वैल्यू सिंपल है, ग्रॉस, ये ग्रॉस इन्वेस्टमेंट है, ये प्रेजेंट वैल्यू नहीं है, नॉर्मल जितना दिख रहा है उतना जोड़ लिया, और ये क्या निकाल लिया, प्रेजेंट वैल्यू। अब निकाला जाता है अनअर्न, ऐसा पैसा जो कि आपने अर्न ही नहीं किया, तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, अनअर्न, इसे इंटरेस्ट बोल देते हैं या अनअर्न इंटरेस्ट बोल देते हैं या फाइनेंस इनकम बोल देते हैं। देखो यहाँ पे पूछा है ना असर्टेन, फाइनेंस इनकम बोल देते हैं। सर अनअर्न कैसे निकालोगे फाइनेंस इनकम? बहुत simple, is equal to gross investment minus में प्रेजेंट वैल्यू ऑफ, क्या फॉर्मूला लिखा, ये जो आया और ये जो निकाला दोनों का डिफरेंस, उसे क्या बोलेंगे, अर्न इन। वो पैसा जो आपने कमाया नहीं, दिख तो रहा था लेकिन आपने कमाया नहीं, तो कितना आ जाएगा यहाँ पे, forty three lakh minus two eight three zero nine two zero.
यानी ये आ गया 1469080। देखिए यहां तक समझ में आया, यानी वेरी सिंपल। पहले क्या निकाल लोगे आप, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट भी पता चल गया, एमएलपी भी पता चल गया। ये किसके पॉइंट ऑफ व्यू से, लेसर। अगर लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से होता तो क्या ये वाली वैल्यू लेते हम? नहीं लेंगे। लेसी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये वाली वैल्यू नहीं लोगे, और यहां पे भी ये वाली वैल्यू नहीं आएंगे, बाकी सब सेम रहेगा। ठीक है, इसके बाद पूछा जाता है नेट इन्वेस्टमेंट क्या होता है। नेट इन्वेस्टमेंट पहले यहां तक समझ में आया। एक क्वेश्चन देखें और बुक का ही देख लेते हैं। ठीक है, बुक में दिखाओ कौन सा इन्वेस्टमेंट नेट वाला है कोई क्या, या पहले <clears throat> आपके बुक का क्वेश्चन नंबर बुक्स ऑफ लेसर है ये। <clears throat> इलस्ट्रेशन 1 ही करते हैं। नेट इन्वेस्टमेंट पूछा है क्या? किसी में नहीं पूछा नेट इन्वेस्टमेंट। हम्म, चलो मैं अलग से करा दूंगा वो फिर। यहां तक क्लियर है?